दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। अभी आपका MTS का एग्जाम ऑन गोइंग है, यानी MTS का एग्जाम चल रहा है। कुछ लोग परेशान थे कि MTS का पेपर किस लेवल का आता है, तो MTS का जो पेपर है, मैंने दो चार लोगों से बात करी, ठीक है, जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है, उन्होंने बताया कि जो CHSL का लेवल है अपना, उसका ईजी लेवल आपका MTS का पेपर आ रहा है। यानी MTS के लिए मैंने इसी वजह से कहा था कि एक सेट करवा दूंगा, तो ये समझ लो MTS के जो ये पेपर होगा वो MTS से प्लस टू, यानी MTS अगर अट्ठारह लेवल का आता है तो ये बीस लेवल का पेपर है। आपको इस लेवल का मैथमेटिक्स करके जाना है अगर आपका आने वाले दिनों में एग्जाम है। ये है CHSL 27 May का पेपर मॉर्निंग शिफ्ट का, ठीक है। आपको सारे CHSL, CGL, CPO सबके टीयर वन टीयर टू के Solved Papers चैनल पे मिल जाते हैं। चैनल पे नए होना सब्सक्राइब कर लेना, ये उनके लिए बता रहा हूँ जो नए हैं चैनल पे, बाकी बा-, सारे लोग जानते हैं। PDF आपको telegram channel पे मिल चुका है, आपने अगर डाउनलोड नहीं किया telegram channel की लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके डाउनलोड करें और इसी लेवल का आपको मैथमेटिक्स करके जाना है, चाहे CHSL देने जा रहे हो चाहे MTS देने जा रहे हो, ठीक है। एक चीज़ और बताना था, कुछ लोग पूछ रहे थे मैथमेटिक्स कैसा आ रहा है, तो कैलकुलेटिव थोड़ा आ रहा है, जैसा कि CHSL का इस बार का पेपर है वैसा ही कैलकुलेटिव आ रहा है। बाकी ऐसा कुछ नहीं है कि आपसे नहीं होगा, अगर आपने पढ़ा होगा, मेहनत करी होगी तो ज़रूर पच्चीस प्रश्न कर लेंगे। आपको पता है कि SSC का पहला प्रश्न है, अगर सिंप्लीफिकेशन का मिल जाए तो मज़े हो जाते हैं। सिंप्लीफिकेशन का मिल गया बोर्ड मास का। बोर्ड मास में सबसे पहले आप स्मॉल ब्रैकेट, फिर करली ब्रैकेट, फिर बिग ब्रैकेट देखते हो। यहाँ पे देखो नौ में चार से डिवाइड करोगे तो नौ बट्टे चार हो जाएगा। नौ बट्टे चार कितना होता है, टू वन बाई फोर, और नौ में टू वन बाई फोर जोड़ेंगे तो ये ग्यारह से ही एक बटे चार हो जाएगा। ग्यारह से ही एक बटे चार से नौ में डिवाइड करना है, यानी नौ में डिवाइड करना है। ग्यारह से एक बटे चार कितना होता है, पैंतालीस बटे चार, यानी आप कह सकते हैं नौ में पैंतालीस बटे चार से डिवाइड करने का मतलब चार बटे पैंतालीस से कर देंगे गुणा, यानी नौ एक कम नौ, नौ पच्चीस पैंतालीस, यानी चार बटे पाँच इतने की वैल्यू हो गई। और नौ में चार बटे पाँच जोड़ेंगे तो नौ सही चार बटे पाँच, यानी इतने की वैल्यू हो गई नौ सही चार बटे पाँच। नौ सही चार बटे पाँच कितना होता है, उनचास बटे पाँच होता है, ठीक है। इससे सात में डिवाइड करना है, सात में डिवाइड करना है उनचास बटे पाँच से, तो आप कह सकते हैं सात गुणे पाँच बटे उनचास लिख सकते हैं, यानी कि सात एकम सात, सात सत्ता उनचास, यानी इतने पूरे की वैल्यू कितनी आ गई, पाँच बटे सात। पाँच में पाँच बटे सात जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा, पाँच प्लस पाँच बटे सात, तो ये कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा भाई साहब, चालीस बटे सात। कितना हो जाएगा, चालीस बटे सात। और चालीस बटे सात से नौ में डिवाइड करना है, यानी आप सीधे सीधे क्या काम करोगे, नौ गुणे सात बटे चालीस लिख लोगे, तो नौ गुणे सात बटे चालीस कितना होता है, तिरसठ बटे चालीस आपका उत्तर हो जाएगा। ये प्रश्न पहले नहीं पूछे जाते थे, लेकिन CGL 2019 से शायद शुरू करा है इन्होंने पूछना। फोर्थ प्रोपोर्शनल, आपको मैंने बताया कि ए बी सी का फोर्थ प्रोपोर्शनल अगर डी हो तो बाह्य पदों का गुणनफल बराबर अंतः पदों के गुणनफल के। मान लो इसका फोर्थ प्रोपोर्शनल डी है तो पाँच गुणे डी बराबर आठ गुणे तीस, यानी कि पाँच गुणे डी, पाँच डी बराबर आठ गुणे तीस लिख लो। तो यहाँ से डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाँच इक्कम पाँच, पाँच छक्के तीस, आठ छक्के अड़तालीस, डी की वैल्यू हो जाएगी। क्लियर। पैंतालीस स्टूडेंट की एक क्लास थी जिसमें बीस लड़कियां हैं जिनका एवरेज बयालीस मार्क है, और ठीक है Who scored an average of बयालीस mark in a test of पचास मार्क, यानी पचास में से बयालीस नंबर एवरेज है गर्ल्स का। कहा गया पूरे क्लास का एवरेज अगर छत्तीस है तो बॉयज़ का एवरेज मार्क्स बताना है आपको। क्लियर? तो इसमें क्या है, देखो आपको दिया गया पूरे क्लास का एवरेज कितना है छत्तीस, गर्ल्स का कितना है, गर्ल्स ज़्यादा पाती हैं, देखो गर्ल्स का इधर इधर लिखो गर्ल्स, इधर लिखो बॉयज़। गर्ल्स ने कितना प्राप्त किया है एवरेज बयालीस, बॉयज़ का हमें निकालना है एक्स, मान लो पूरे क्लास का छत्तीस है। मिक्सचर एलिगेशन है, एक चाचा है मान लो गांव के जो सलाह देते हैं कि बयालीस में से छत्तीस घटा लो छः और इधर छत्तीस में से एक्स घटा लो छत्तीस माइनस एक्स घटा लिया। अब ये जो अनुपात आएगा वो गर्ल्स और बॉयज़ की संख्या का अनुपात आएगा। आपने कहा बीस गर्ल्स हैं पैंतालीस में से, यानी बॉयज़ कितने हो गए पच्चीस, तो गर्ल्स और बॉयज़ का अनुपात कितना हो गया बीस और पच्चीस का अनुपात कितना हो गया चार अनुपात पाँच, यानी ये जो अनुपात है वो चार अनुपात पाँच के बराबर। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करके बराबर कर दो तो पाँच छत्तीस एक सौ अस्सी माइनस पाँच एक्स बराबर चार छक्के चौबीस हो गया, ठीक है। चौबीस एक सौ अस्सी में से घट जाएगा कितना हो जाएगा एक सौ छप्पन बराबर पाँच एक्स, यानी एक्स बराबर कितना हो जाएगा भैया इकतीस पॉइंट दो हो जाएगा। क्लियर हो गया। ट्रिगो का प्रश्न देखो, ट्रिगो हालांकि MTS में नहीं आता लेकिन देख लो, है ना। Sine four theta plus sine two theta upon cos four theta plus cos two theta. अगर मैं थीटा बराबर पैंतालीस रखना चाहूँ तो रख सकता हूँ, अदरवाइज मैं क्या काम करूँगा, चलो थीटा बराबर पैंतालीस रख लेते हैं। थीटा बराबर पैंतालीस रख दोगे तो ऑप्शन एलिमिनेट नहीं होगा, तो आप क्या काम करो sine A plus sine C plus sine D का फॉर्मूला लगा दो, जो कि होता है two sine C plus D by two, यानी two sine four theta plus two theta यानी सिक्स थीटा बाई टू यानी कि three theta into cos C minus D by two यानी cos four theta minus two theta by two यानी कि theta divided by cos C plus cos D कितना होता है two cos C plus D by two यानी two cos three theta into cos C minus D by two यानी कि कॉस थीटा। ये कट गया, ये कट गया, ये कट गया, ये कट गया, साइन थीटा बटे कॉस थीटा टेन थीटा होता है, यहाँ थ्री है तो थ्री थीटा हो जाएगा। एक मोबाइल है पच्चीस परसेंट कॉस्ट प्राइस से बढ़ा के मार्क किया गया, ठीक है। कहा गया कितना डिस्काउंट दें ताकि दस ही परसेंट का प्रॉफिट हो। कितना आसान सा प्रश्न है। हमने कहा सौ रुपये लिखा था, मतलब सौ रुपये उसका सीपी था, हमने क्या किया पच्चीस परसेंट बढ़ा दिया यानी एक सौ पच्चीस लिख दिया। अब कहा गया कितना डिस्काउंट दें ताकि दस ही परसेंट का प्रॉफिट हो। दस परसेंट का प्रॉफिट मतलब एक सौ दस में बेचना है, एक सौ पच्चीस लिख रखा है, एक सौ दस पहुंचाना है, कितने परसेंट का डिस्काउंट दोगे? आपको कितने का डिस्काउंट दे दूं? मैंने कहा पंद्रह रुपये का डिस्काउंट अगर दे दोगे तो आप एक सौ दस रुपये में बेच पाओगे। पंद्रह रुपये का डिस्काउंट एक सौ पच्चीस का कितना परसेंट है? आप कहोगे पंद्रह बटे एक सौ पच्चीस गुणे सौ, पच्चीस से पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, पाँच तिया पंद्रह, तीन चौको बारह परसेंट। बोलो क्लियर। एक लोन है, मतलब ऋण जिसको बोलते हैं हिंदी में, वो आपको चुकता करना है ईयरली इंस्टॉलमेंट में। देखो जब पैसे नहीं होते तो आप लेते हो लोन। अब जो कहा गया इंटरेस्ट लगता है वो कंपाउंड इंटरेस्ट लगता है। कहा गया एक इंस्टॉलमेंट अड़सठ सौ सत्तानबे की है तो आपको टोटल इंटरेस्ट कितना लगा ये बता। बहुत आसान सा प्रश्न होता है, इंस्टॉलमेंट देख के आप घबरा जाते हो, नहीं घबराना नहीं है। आपने कहा दस रुपये अगर मैंने लिए होते तो एक साल के अंत में कितने हो जाते मेरे, ग्यारह रुपये दस परसेंट की रेट से। दो साल में कितने हो जाते, दस का स्क्वायर कर दो, क्योंकि देखो दस कंपाउंड इंटरेस्ट में दस का स्क्वायर हो जाएगा यानी ये सौ हो जाएगा, और इधर कितना हो जाएगा अगर दस का मतलब अगर मैं कहूँ सौ रुपये लिए हों तो दो साल में कितने दोगे, आप कहोगे एक सौ इक्कीस देंगे दो साल में, है ना। अब आप एक चीज़ देखो, कहा गया दोनों जो इंस्टॉलमेंट है वो अड़सठ सौ सत्तानबे की है। यहाँ पे हमारी एक इंस्टॉलमेंट एक सौ इक्कीस आ रही है, एक इंस्टॉलमेंट ग्यारह। तो आप क्या काम करो, दोनों इंस्टॉलमेंट को पहले बराबर कर लो। बराबर करोगे तो ये ग्यारह इधर गुणा कर दोगे, ग्यारह से इधर गुणा होगा तो एक सौ दस। अब इंस्टॉलमेंट बराबर, अब देखो आपने कहा एक सौ इक्कीस रुपये हमने इंस्टॉलमेंट दी, जब हमने लिए कितने, सौ रुपये इधर और एक सौ दस रुपये इधर, यानी टोटल लिए दो सौ दस रुपये। हमने पे कितना किया, दो सौ बयालीस रुपये। देखो हमने पे किया दो सौ बयालीस, यानी बत्तीस रुपये हमने इंटरेस्ट दिया। अगर हम दो सौ दस रुपये लेते हैं तो बत्तीस रुपये इंस्टॉलमेंट पे करना होता है, या हम यूँ कहें कि एक सौ इक्कीस रुपये हमारी किस्त होती है तो हमारा बत्तीस रुपये इंस्टॉलमेंट होता है। तो हमारी किस्त कितनी है, एक सौ इक्कीस नौ के अड़सठ सौ सत्तानवे, यानी एक सौ इक्कीस बराबर अड़सठ सौ सत्तानवे, तो बत्तीस निकालना है तो आप कहेंगे अड़सठ सौ सत्तानवे बराबर अगर एक सौ इक्कीस है तो एक बराबर कितना हो जाएगा, अड़सठ सौ सत्तानवे बटे एक सौ इक्कीस, और बत्तीस कितना हो जाएगा, बत्तीस से गुणा कर दो तो ग्यारह से काटोगे ग्यारह, ग्यारह से काटोगे छः सौ सत्ताईस, ग्यारह से काटोगे सत्तावन, सत्तावन गुणे बत्तीस कितना हो जाएगा, आप कहोगे बत्तीस गुणे साठ कितना होता है, उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ बीस में से छियानवे घटा दोगे तो अट्ठारह सौ चौबीस आपका उत्तर हो जाएगा। क्लियर। ये देखो ये कितना कठिन, अब <laughs> ये ऐसे प्रश्न जो कहा कि बावन लड़कियों का एवरेज सैंतालीस है, उनका वेट कितना होगा, सम कितना होगा, तो बावन गुणे सैंतालीस करना है। अब ऑप्शन में देखो दो सत्ते चौदह यूनिट डिजिट, SSC ने कहा चालू हूँ मैं, मैं सारे का यूनिट डिजिट चार दे दूंगी, तो फिर क्या करोगे, बावन गुणे सैंतालीस, सैंतालीस गुणे पचास कितना हो जाएगा, तेईस सौ पचास, उसमें चौरानवे जोड़ना है, चौरानवे जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, चौबीस सौ चौवालीस हो जाएगा। ये प्रश्न MTS में आ चुका है। कहा गया मतलब इसी साल कहा गया सरफेस एरिया एक स्फीयर की निकालनी है जिसका डायमीटर, डायमीटर अगर दिया गया तो रेडियस कितनी हो जाएगी, इसकी आधी यानी आठ पॉइंट चार, ये रेडियस होगी। सरफेस एरिया क्या होता है स्फीयर का, स्फीयर का सरफेस एरिया क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, यानी फोर इंटू पाई, पाई की वैल्यू कितनी है बाईस बटे सात गुणे आर स्क्वायर करना है तो आठ पॉइंट चार गुणे आठ पॉइंट चार लगा दो, सात से आठ पॉइंट चार कट के एक दशमलव दो हो जाएगा, यानी आपका ये कितना हो गया भैया, चार गुणे बाईस गुणे एक दशमलव दो कितना हो जाएगा, या आप ऐसा करो एक दशमलव दो का इसमें गुणा करो तो बारह चौको अड़तालीस हो जाएगा, बारह अट्ठे छियानवे चार सौ हो जाएगा, ठीक है, दो अंक पे दशमलव दस दशमलव आठ हो गया। बाईस से गुणा करोगे, बाईस से गुणा करोगे तो ये कितना हो जाएगा, बाईस से गुणा करो तो ये हो जाएगा दो सौ इक्कीस दशमलव सात छः, बाईस से अगर इसमें गुणा करोगे तो हो जाएगा दो सौ इक्कीस दशमलव सात छः, ठीक है। अब दो सौ इक्कीस दशमलव सात छः हो गया। अब इसमें ये मतलब इतना पूरे का गुणनफल दो सौ इक्कीस दशमलव सात छः, अब चार से गुणा करना है, इसमें चार से गुणा कर दो, चार छक्के चौबीस, चार सत्ते अट्ठाईस, दो तीस, चार एकम चार तीन सात और ये अट्ठासी, आपका आंसर आ गया। बोलो clear. Four pi r square surface area अगर याद है तो क्वेश्चन आराम से हो जाएगा। ऐसा प्रश्न भी पूछा गया, x square plus y square की वैल्यू एक्स बराबर एक वाई बराबर दो, कितना कठिन प्रश्न है, एक का स्क्वायर दो का स्क्वायर जुड़ के पाँच। अगर मैं ये प्रश्न करवाता एग्जाम से पहले कि ये प्रश्न आएंगे तो आप भी चिल्ला रहे होते हैं अरे व्यू काटने के लिए ऐसा करवा रहे हैं, आया ना। कहा गया एडमिशन होता है कॉमर्स के कोर्स में, वो हर साल पाँच परसेंट नंबर ऑफ जो एडमिशन है यानी नंबर ऑफ एस्पिरेंट्स या नंबर ऑफ स्टूडेंट्स पाँच परसेंट हर साल बढ़ जाते हैं, ठीक है। कहा गया अगर प्रेजेंट में चौबीस सौ है तो तीन साल बाद कितना हो जाएगा, पाँच परसेंट बढ़ने का मतलब अगर बीस था तो कितना हो जा रहा है इक्कीस, एक साल में, दो साल में कितना हो जाएगा इक्कीस बटे बीस का स्क्वायर, तीन साल में कितना हो जाएगा इक्कीस बटे बीस का क्यूब हो जाएगा। इसको गुणा किससे करना है चौबीस सौ से। आप देखो बीस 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 आठ सौ हो गया, इससे काटोगे जीरो पॉइंट तीन हो जाएगा। इक्कीस का क्यूब कितना होता है बानवे सौ इकसठ, बानवे सौ इकसठ में तीन का गुणा करोगे, ये लिख लो बानवे सौ इकसठ गुणा कर दो, तीन एकम तीन, तीन छक्के अट्ठारह, तीन दूनी छः एक सात, सात, तीन नौ सत्ताईस, एक दशमलव लगा दो तो सत्ताईस सौ अठहत्तर आपका उत्तर हो जाएगा। कहा गया कि एक दुकानदार जो है, ठीक है, कहा गया वो बीस परसेंट प्रॉफिट मार्क करता है, ठीक है। <clears throat> अब देखो एक चीज़ बताओ, कहा गया कि एक शॉपकीपर है वो नॉर्मली बीस परसेंट का प्रॉफिट मार्क करता है, बीस परसेंट का प्रॉफिट उससे होता है, यानी मान लो कि वो कोई चीज़ हज़ार का खरीदता है तो वो बेचता बारह सौ का है, ठीक है। फिर वो क्या कहता है कि लेकिन वो नौ सौ ग्राम यूज करता है, नौ सौ ग्राम का बांट यूज करता है जब बेचता है, यानी कि उसने खरीदा तो हज़ार रुपये में हज़ार ग्राम, लेकिन वो जब बेच रहा है तो नौ सौ ग्राम ही बेच रहा है। कहा गया कोई इशू हो जाता है वेइंग मशीन में, इस वजह से ऐसा बेईमानी वो करता है, उसका इंटेंशन नहीं रहता है इस, ठीक है। कहा गया अगर वो दस परसेंट लेस चार्ज करे, यानी कि बारह सौ ना चार्ज करके कहता दस भैया हमारी मशीन में खराबी है इस वजह से मैं दस परसेंट लेस चार्ज कर रहा हूँ, दस परसेंट लेस यानी कि अब बारह सौ रुपये ना लेके बारह सौ का नब्बे परसेंट ले रहा है, यानी कितना ले रहा है हज़ार अस्सी ले रहा है। तो आपसे कहा गया प्रॉफिट बताओ, उसने खरीदा कितने का हज़ार रुपये का हज़ार ग्राम, यानी एक रुपये क्रय मूल्य हो गया। बेच कितने में रहा है हज़ार अस्सी में नौ सौ ग्राम, यानी कि विक्रय मूल्य कितना हो गया एक दशमलव दो रुपये। देखो अगर हज़ार अस्सी में नौ सौ ग्राम यानी एक ग्राम का विक्रय मूल्य एक दशमलव दो रुपये, एक रुपये में खरीदा एक दशमलव दो में बेचा, यानी दस रुपये में खरीदा बारह में बेचा, यानी प्रॉफिट परसेंटेज कितना, या सौ में खरीदा एक सौ बीस में बेचा, प्रॉफिट परसेंटेज बीस परसेंट। एक आदमी है भाई साहब और उसकी उसका बेटा है, कहा गया उनका जो एवरेज आयु है वो छप्पन है, एवरेज आयु मतलब छप्पन, तो उनका योग कितना हो जाएगा छप्पन का दूना एक सौ बारह। कहा गया उनका एज का रेशियो ग्यारह अनुपात पाँच है। अब कहा गया कि जो टोटल एज होगी उसमें से सन की एज कितनी होगी, आपको पता है कि सन की एज है पाँच आउट ऑफ सोलह, तो एक सौ बारह का पाँच बटे सोलह हिस्सा सन की एज हो जाएगी सोलह सत्ते एक सौ बारह सात पच्चीस पैंतीस, यानी सन की एज पैंतीस साल। सूरज क्या काम करता है, सूरज 124 किलोमीटर 31 के स्पीड से बस से जाता है, छियानवे किलोमीटर 16 की स्पीड से कार से जाता है, पता नहीं कौन सी कार है, और 105 किलोमीटर दूसरी कार से जाता है सात के स्पीड से। एवरेज स्पीड निकाली, एवरेज स्पीड हमेशा होता है टोटल डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस है 124 एक बार गया, छियानबे एक बार गया और 105 एक बार गया, और बटे टोटल टाइम 124 को 31 से जाएगा तो चार घंटे लगेंगे, छियानवे को 16 से जाएगा छः घंटे लगेंगे, 105 को 17 से सात से जाएगा तो 15 घंटे लगेंगे। तो टोटल टाइम बटे total distance upon total time होता है एवरेज स्पीड। 124 और छियानवे कितना हो जाएगा 220 हो जाएगा, 220 में 105 जोड़ोगे तो 325 हो जाएगा और नीचे 25 आ रहा है, 25 से काटोगे भाई साहब पच्चीस इक्कम पच्चीस, ये इधर बचेगा कितना सात, पाँच पचहत्तर, पच्चीस तिया पचहत्तर, यानी तेरह एवरेज स्पीड।
कहा गया कि भैया एक एयर है, मतलब एक एयर नहीं, एयर को स्फेरिकल वॉल्यूम में जब प्रेस किया जाता है, ये वॉल्यूम है कोई जिसमें एयर हम डालते हैं, तो इसकी रेडियस सात सेंटीमीटर के बजाय चौदह सेंटीमीटर हो जाती है, यानी इतना फूल जाता है ये गुब्बारा। तो आपको बताना है कि ratio of volume of both circumstances, यानी दोनों केस में वॉल्यूम का रेशियो। आपको दो रेडियाई दी गई हैं, आर वन और आर टू। अगर आर वन और are to दे दिया जाए और वॉल्यूम का रेशियो पूछा जाए तो वॉल्यूम का रेशियो होता है आर वन का क्यूब बटे are to का क्यूब, ठीक है। या हम कह सकते हैं आर वन बटे are to का होल क्यूब। आर वन बटे are to कितना, एक बटे दो, उसका क्यूब कितना हो जाएगा, एक बटे आठ। ये वॉल्यूम का रेशियो हो जाएगा, ठीक है, पता है ना सबको। अच्छा, वैसे स्फीयर का वॉल्यूम कितना होता है, चार बटे तीन इंटू पाई, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात गुणे रेडियस का क्यूब, ये फॉर्मूला होता है। और टोटल सरफेस एरिया अभी हमने किया four pi r square. Hemisphere के लिए ये वॉल्यूम आधा हो जाता है और ये three pi r square total surface area, two pi r square curve surface area होता है। लिख लेना कहीं। कोई कह रहा था कि अंग्रेजी में पढ़ाओ, मतलब अंग्रेजी में बोल दिया करो। भैया देखो, हम हैं हिंदी भाषी राज्य से, हालांकि ऐसा नहीं है कि I don't know how to speak English and I am well या I am fluent in English, but ऐसा नहीं है यार कि मतलब थोड़ा सा मज़ा नहीं आता। कहा गया एक संख्या को दस परसेंट बढ़ाया जाता है, फिर संख्या को बीस परसेंट घटाया जाता है, ओवरऑल चेंज क्या होगा। देखो एक्स परसेंट बढ़ाया गया, फिर वाई परसेंट मतलब घटाया गया, तो इसका रिजल्टेंट होता है x minus y minus x y by hundred. तो आपको हो गया दस माइनस बीस और माइनस दस गुणे बीस बटे सौ यानी कि दो, यानी दो सौ बटे सौ तो दो हो जाएगा। बाईस माइनस का दस प्लस का यानी कि माइनस बारह आ जाएगा, और माइनस बारह मतलब बारह परसेंट का डिक्रीज। एक आदमी है, एक लड़का है, एक साथ कोई काम करते हैं, यानी एक आदमी और एक बॉय काम करते हैं, चौबीस दिन में होता है। कहा गया उनकी जो स्पीड है, यानी कि आदमी चार यूनिट करता है, तो ये रेशियो ऑफ डिगिंग मतलब ये आदमी चार यूनिट करता है तो लड़का तीन यूनिट करता है। तो कहा गया लड़का अकेले करे तो कितने दिन में करेगा। आपको पता है एक दिन में जब सात यूनिट हो रहा है तो चौबीस दिन लग रहे हैं, टोटल वर्क कितना हो गया सात गुणे चौबीस, तो लड़का कितने दिन में करेगा, तीन एक दिन में करता है तो सात गुणे चौबीस करने के लिए सात गुणे चौबीस बटे तीन दिन की आवश्यकता होगी। तीन इक्कम तीन, तीन अट्ठे चौबीस, सात अट्ठे छप्पन दिन। क्लियर। कहा गया कौन सी संख्या तैंतीस से डिविजिबल है, आप भाग करके भी देख सकते हैं, अदरवाइज तैंतीस से कट रहा है यानी तीन से भी कट रहा होगा, ग्यारह से भी कट रहा होगा। तीन से कटने के लिए सम ऑफ डिजिट्स कटनी चाहिए, यानी कि अंकों का योग कटना चाहिए। देखो छः एक छः तीन नौ हो गया, सात एक आठ ये नहीं कट रहा है तीन से, छः एक सात चार ग्यारह चार पंद्रह छः इक्कीस एक बाईस ये भी तीन से नहीं कट रहा है, पाँच सात बारह आठ बीस सात सत्ताईस एक अट्ठाईस ये भी नहीं कट रहा है, यानी जब तीनों नहीं कट रहे तो यही कट रहा होगा। अब तीन से ही जब नहीं कट रहे तो इस ग्यारह चेक करने का कोई मतलब नहीं। इधर अगर देखो नौ दो ग्यारह पाँच सोलह पाँच इक्कीस आठ उनतीस और तीस, ये ग्यारह से कट गया, मतलब तीन से कट गया। अब एक आठ पाँच पाँच नौ दो, इसमें ग्यारह से डिवाइड करके भी देख सकते हो, अदरवाइज पाँच दो सात आठ पंद्रह इधर हो गया, नौ पाँच चौदह एक पंद्रह इधर हो गया, दोनों को घटाओ, अगर जीरो आ गया तो भी ग्यारह से कट रहा है, ग्यारह के टेबल का आया तो भी ग्यारह से कट रहा है। अच्छा एक चीज़ बताना था, डी आई के प्रश्न आपके MTS में आ रहे हैं तो भागना नहीं है। डी आई का ऐसा कुछ प्रश्न आया मान लो, कहा गया ये जो ग्राफ है वो अपीयर्ड कैंडिडेट और पास्ट कैंडिडेट दिखाता है, यानी कितने लोग अपीयर होते हैं कितने लोग पास होते हैं उसमें से। कहा गया from which institution is the difference between appeared candidates and passed candidates is the maximum, यानी अपीयर ब्लू वाला और येलो वाले का डिफरेंस कहाँ पे मैक्सिमम, यहाँ पे देखो चार, यहाँ पे देखो चार, यहाँ पे देखो छः, यहाँ पे देखो आठ, यहाँ पे देखो दो, सबसे ज़्यादा कहाँ है डी में, तो आपका आंसर डी हो गया।
देखो भाई साहब, कहा गया एरिया कैलकुलेट करना है, क्वाड्रिलेटरल दिया गया जिसका वर्टिक्स दिया गया। अच्छा प्रश्न है, बोलो है कि नहीं है? तो भैया ऐसे प्रश्नों को करने की दो मेथड होती है, मतलब मेथड तो बहुत सारी है। आप देखो एक इस क्या दिया गया है, क्वाड्रिलेटरल दिया गया है, ठीक है। ये देखो ये एक माइनस तीन दो दे दिया गया, एक पाँच चार दे दिया गया, एक सात माइनस छः दे दिया गया, ठीक है, और एक दे दिया गया माइनस पाँच माइनस चार, ऐसा कुछ दे दिया गया, ठीक है। अब आपसे कहा गया इसका एरिया निकालना, आप क्या काम करो, इसको डिवाइड कर दो। अब एक ट्रायंगल ये हो गया, एक ट्रायंगल ये हो गया, दोनों का एरिया निकाल के जोड़ सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको ऐसे नहीं करना है तो आप इसकी लेंथ निकाल लो, इसकी लेंथ निकाल लो, इसकी लेंथ निकाल लो। लेंथ कैसे निकलती है, अगर दो बिंदु दे दिया जाए एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू, ठीक है, तो उनके बीच की डिस्टेंस जो होती है वो होती है अंडर रूट में X one minus X two का होल स्क्वायर और plus Y one minus Y two का होल स्क्वायर। तो ऐसे यहाँ इन दोनों के बीच की डिस्टेंस इसकी लंबाई हो जाएगी, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस इसकी लंबाई हो जाएगी, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस ऐसे और ऐसा इधर। तो तीनों किसी त्रिभुज के तीनों भुजाएं पता है तो इसका एरिया निकल जाएगा, इसका एरिया। अदरवाइज अगर आपको तीनों वर्टिसेस दिए हों तो आपका एरिया का फॉर्मूला होता है हाफ इंटू ट्रायंगल के लिए X one into Y one minus Y two, वो सॉरी एक्स वन इंटू, एक minute, X one into Y two minus Y three plus X two into Y three minus Y one. मैंने ज्योमेट्री कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री अच्छे से करवाया, एक वीडियो है तीस पैंतीस मिनट की, देख लेना, उससे हो जाएगा। Into Y two minus X three into Y one minus Y two, क्या हुआ, Y two minus Y three, Y three minus Y one, Y one minus Y two, ठीक है, ये सिस्टम होता है। तो आप यहाँ से निकाल सकते हो। पहले एरिया निकालोगे, पहले तीन ले लो, फिर बाद के तीन ले लो, ऐसा कर सकते हो, ठीक है। तो आप जिस मेथड से करना चाहो उस मेथड से कर लो। मैं एक करवा दे रहा हूँ, एक मेथड करवा दे रहा हूँ, एक मेथड से आप कर लेना। मैंने कहा एक है माइनस तीन दो, ये है पाँच चार, ये है सात माइनस छः, और ये कितना है भाई साहब माइनस पाँच माइनस चार। अगर इन दोनों के बीच की डिस्टेंस मैं पूछूँ तो कितना हो जाएगा भैया, अंडर रूट माइनस तीन माइनस पाँच का स्क्वायर यानी कि चौंसठ, दो माइनस चार का स्क्वायर चार, ये अंडर रूट अड़सठ हो गया भैया। ये वाले के बीच की डिस्टेंस अगर पूछूँ तो पाँच माइनस सात दो का स्क्वायर, चार छः दस का स्क्वायर यानी सौ, एक सौ चार ये हो गया। अगर इसकी लंबाई पूछूँ तो माइनस सात माइनस पाँच यानी बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, माइनस छः माइनस चार यानी कि दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, अंडर रूट एक सौ अड़तालीस हो जाएगा। अगर इसके बीच की डिस्टेंस पूछूँ तो दो का स्क्वायर चार और छः का स्क्वायर छत्तीस यानी कि रूट चालीस हो गया। अब देखो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस ले लो, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस लोगे अगर आप तो माइनस पाँच माइनस पाँच यानी कि सौ हो जाएगा और सौ और आठ एक सौ मतलब एक सौ चौंसठ हो जाएगा, ठीक है, एक सौ चौंसठ हो जाएगा। देखो पाँच माइनस पाँच माइनस माइनस पाँच यानी दस का स्क्वायर सौ और चार माइनस माइनस चार यानी कि आठ का स्क्वायर चौंसठ, तो एक रूट एक सौ चौंसठ। सारी भुजाएं आपके पास आ गई, इस ट्रायंगल का एरिया आप कैलकुलेट कर सकते हो। अदरवाइज मैं दूसरी मेथड भी आपको बता दे रहा हूँ फिर से। देखो ये माइनस तीन दो हो गया भैया, ये पाँच चार हो गया, ये सात माइनस छः हो गया और ये कितना हो गया माइनस पाँच माइनस चार। अगर मैं इस वाले ट्रायंगल के लिए एरिया निकालने आऊँ, इस वाले ट्रायंगल के लिए, तो एरिया कैसे निकलेगा, हाफ इंटू एक्स वन यानी ये माइनस तीन इंटू एक्स टू माइनस चार माइनस माइनस चार यानी कि आठ plus X two, X two कितना हो जाएगा भैया पाँच, Into minus four minus two यानी minus six plus x three minus x three की वैल्यू माइनस पाँच into y one minus y two यानी कि y one minus y two दो माइनस चार माइनस दो। तो इसका एरिया इतना हो जाएगा यानी हाफ इंटू माइनस चौबीस माइनस तीस प्लस दस, ठीक है, यानी ये हो गया माइनस चौबीस माइनस तीस माइनस चौवन माइनस चौवालीस माइनस चौवालीस का आधा माइनस बाईस, और एरिया कभी निगेटिव नहीं होती यानी आपको बाईस लेना पड़ेगा। ये एरिया हो गई बाईस। दूसरे वाले की एरिया ऐसे निकाल दो, दूसरे वाले ट्रायंगल की इसकी, तो ये हो जाएगा हाफ इंटू माइनस पाँच से शुरू करो, माइनस पाँच इंटू माइनस दस या माइनस मतलब पचास हो गया, फिर सात इंटू आठ छप्पन हो जाएगा, प्लस पाँच इंटू पाँच इंटू कितना हो जाएगा, पाँच इंटू दो यानी कि दस हो जाएगा, यानी ये कितना हो गया पचास छप्पन एक सौ छः दस एक सौ सोलह, एक सौ सोलह का आधा कितना हो जाएगा अट्ठावन, यानी अट्ठावन इसकी एरिया। इस पार्ट की एरिया अट्ठावन, इस पार्ट की एरिया बाईस, दोनों की एरिया जोड़ देंगे तो आपका क्या आ जाएगा क्वाड्रिलेटरल की एरिया यानी अट्ठावन और बाईस अस्सी। मैंने दोनों मेथड बता दी, जिस मेथड को आपको लगे कि आसानी से कर सकते हो कर लेना। कहा गया सरकम रेडियस निकालनी है इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए। सरकम रेडियस हमेशा जानो कि जो सरकम रेडियस होती है इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए वो होती है साइड बटे रूट तीन, इन रेडियस जो होती है वो होती है ए बटे टू रूट थ्री। और अगर आपसे सरकम रेडियस और इन रेडियस का वो पूछ लिया जाए रेशियो तो टू इज टू वन होता है। आपसे कहा गया सरकम रेडियस दी गई अट्ठारह बटे अट्ठारह, आपको इन रेडियस, आपको पता है सरकम रेडियस हमेशा इन रेडियस की दूनी होती है, तो सरकम रेडियस अट्ठारह है तो इन रेडियस कितनी हो जाएगी इसकी आधी यानी कि नौ। देखो तीनों फॉर्मूले अगर याद होते, एक लाइन का प्रश्न था ये। एक मोबाइल फ़ोन है जिसकी मार्केट प्राइस यानी कि जो अंकित मूल्य है वो छत्तीस हज़ार है। एक दुकानदार ग्यारह परसेंट का डिस्काउंट देता है, ठीक है, और अगर कोई क्रेडिट कार्ड से लेता है तो पंद्रह परसेंट का जो डिस्काउंट है वो पंद्रह परसेंट बढ़ जाता है। तो कहा गया कि अगर के कौन है, पूजा, पूजा क्रेडिट कार्ड से लेती हैं तो आपसे पूछा गया कि कितना वो पे करेंगी, कितना वो पे करेंगी, ये आपसे पूछा गया। देखो मैं एक बात बताऊं, डिस्काउंट इंक्रीजेज बाई फिफ्टीन परसेंट यानी कि ग्यारह परसेंट पहले मिल रहा था, अब पंद्रह परसेंट मिलेगा। क्रेडिट कार्ड से लेंगे तो पंद्रह परसेंट, ऐसा नहीं कि ग्यारह परसेंट पहले मिल रहा था पंद्रह परसेंट एडिशनल मिलेगा, नहीं, अब पंद्रह परसेंट टोटल मिलेगा। छत्तीस हज़ार का दस परसेंट हो जाएगा छत्तीस सौ, पाँच परसेंट कितना हो जाएगा अठारह सौ, तो दस परसेंट ये है, पाँच परसेंट ये, यानी टोटल पंद्रह परसेंट कितना हो जाएगा चौवन सौ। छत्तीस हज़ार का मोबाइल था, चौवन सौ रुपये डिस्काउंट यानी तीस हज़ार छः सौ का बिकेगा। सिंप्लीफाई करना है, A cube plus B cube plus C cube minus three A B और नीचे है A plus B plus C. देखो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का फॉर्मूला क्या होता है, A plus B plus C, half आगे लगा दो, इंटू ए माइनस बी का स्क्वायर, बी माइनस सी का स्क्वायर, सी माइनस ए का स्क्वायर, और नीचे क्या लिखा है A plus B plus C. आपका A plus B plus C cut जाएगा, यानी आपका बचेगा half into A minus B का स्क्वायर, बी माइनस सी का स्क्वायर, सी माइनस ए का स्क्वायर। तो half into A minus B का स्क्वायर कितना है, उनसठ माइनस चौवन यानी पाँच का स्क्वायर पच्चीस, फिर चौवन माइनस सत्तावन नौ और प्लस सत्तावन माइनस उनसठ चार, पच्चीस नौ चौंतीस चार, अड़तीस का आधा उन्नीस आपका आंसर। ऐसा प्रश्न है, आप ऑप्शन से भी पुट करके जैसे भी करना चाहो कर सकते हो। बाकी आपको x माइनस टू वाई निकालना है। X माइनस टू वाई का अगर स्क्वायर करें, x माइनस वाई को अंडर रूट में x माइनस टू वाई का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, आप कहेंगे बिल्कुल। X माइनस टू वाई का स्क्वायर कितना हो जाएगा, x square plus four y square और minus four x y. X square plus four y square कितना है, चालीस, माइनस फोर एक्स वाई यानी कि माइनस चौबीस, चालीस में से चौबीस घटेगा सोलह, सोलह का वर्गमूल कितना हो जाएगा चार, उत्तर आ जाएगा। अच्छा, आपके दिमाग में एक बात आई नहीं आई कि x बड़ा है टू वाई से क्यों दिया गया था, क्योंकि अभी जब हमने x माइनस टू वाई निकाला तो रूट का सोलह है, इसकी दो वैल्यूज पॉसिबल थी, एक प्लस चार एक माइनस चार। अगर x टू वाई से बड़ा है तो x में से टू वाई घटाने पे पॉजिटिव वैल्यू आएगी यानी कि चार आई, और अगर x ये ना दिया गया होता तो माइनस चार भी पॉसिबल वैल्यू थी। ठीक है, डी आई का भयंकर सा दिखने वाला प्रश्न, ऐसा प्रश्न आ जाए तो आपसे सेकेंड में हो जाएगा। कहा गया टेबल जो है वो स्टूडेंट दिखाती है अलग अलग सिटी में, ठीक है, और अलग अलग कोर्स करने वाले। कहा कि which city has maximum number of students, कौन सी सिटी में मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है। देखो टोटल यहाँ पे दिया गया, मैक्सिमम कहाँ पे है भैया बताओ। देखो इक्यासी सौ पचपन, आठ हज़ार के ऊपर कोई दिख रहा है नहीं, तो आपका इक्यासी सौ पचपन ही कोलकाता उत्तर हो जाएगा। कहते नहीं भगत के बस में है भगवान, तो वैसे डीआई का पेपर ही समझ लो है, इतने डीआई के प्रश्न हो गए। कहा ये जो पाई चार्ट है वो दो समर कैंप में ए और बी में 2014 से लेके 19 तक इनरोल्ड स्टूडेंट दिखाता है। ठीक है, आप देखो इसमें कहा गया for the years 2014 to 19 what is the ratio of total number of students enrolled for summer camp A to that of summer camp B, यानी ए में इनरोल होने वाले सारे सालों में और बी में इनरोल होने वाले सारे सालों में उनका अनुपात पूछा गया। तो देखो ए वाला कौन सा है, जो डार्क कलर में आगे जो बना हुआ है वो ए वाला है, जोड़ दो एक सौ साठ अस्सी दो सौ चालीस, एक सौ चालीस तीन सौ अस्सी चार सौ और दो सौ छः सौ, छः सौ में डेढ़ सौ जोड़ोगे साढ़े सात सौ, अस्सी आठ सौ तीस, नौ सौ तीस हो गया ए में। बी में कितना है दो सौ पचास, दो सौ चालीस, चार सौ नब्बे, पाँच सौ सत्तर, छः सौ सत्तर, छः सौ सत्तर के बाद दो सौ जोड़ोगे आठ सौ सत्तर, आठ सौ सत्तर में साठ जोड़ोगे नौ सौ तीस, दो ग्यारह सौ तीस, ग्यारह सौ तीस, तेरह सौ तीस, तेरह सौ तीस में अस्सी जोड़ोगे चौदह सौ दस। ये कटा ये कटा, तीन से काट दोगे ऊपर इकतीस, तीन से नीचे कटोगे सैंतालीस, यानी आपका उत्तर इकतीस बटे सैंतालीस रेशियो आ गया। अब इसके बाद क्या करवा दूँ, जीएस करवा दूँ? नहीं <laughs> मजाक नहीं करता मैं। देखो अब ये थे पच्चीस प्रश्न जो आपके एग्जाम में पूछे गए भैया, और पच्चीसों प्रश्न MTS के लेवल से प्लस वन या प्लस टू मान सकते हो, तो इससे कठिन आपका MTS का पेपर नहीं आएगा। जो लोग CHSL, CGL, CPO, MTS और जो भी एग्जाम होते हैं उसकी तैयारी कर रहे हैं तो वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना, बार बार कहना पड़ रहा है। बाकी गुड लक, मिलते हैं किसी और वीडियो में। मतलब ये वाली CHSL की फोर्टी टू तो ख़त्म ही करनी है, तो उसके बाद मिलते हैं किसी और वीडियो में इसी की।